हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं कुमार और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल PrepWay INDIA। आज हम बात करेंगे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के बारे में। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से जितने भी क्वेश्चंस बनेंगे वो सभी क्वेश्चंस जो पीसीएस, Railway, Ssc exams के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, उसे हम देखेंगे। उम्मीद है आप लोगों को यह सेशन अच्छा लगे। कृपया अगर अभी तक आप आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया कर चैनल को सब्सक्राइब कर ले तथा बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि आगे आने वाली सभी वीडियो की सूचना आपको मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, इसमें लगभग 20 क्वेश्चंस हैं और इस 20 क्वेश्चंस में हम आपको इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस कराने वाले हैं जो किसी भी एग्ज़ाम के लिए, जो किसी भी वनडे एग्ज़ाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, प्लस पीसीएस एग्ज़ाम्स के प्रीलिम्स के व्यू से इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं। या तो क्वेश्चन आ चुके हैं या उम्मीद है कि आने की संभावना ज़्यादा है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब और किसने की? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना जो हुई थी वो 1885 में हुई थी, ठीक है। और किसने की थी? तो ए ओ ह्यूम ने की थी। और ए ओ ह्यूम का पूरा नाम क्या था? तो Allan Octavian, Allan Octavian Hume था। एलन ऑक्टेवियन ह्यूम था। क्या था? एलन ऑक्टेवियन ह्यूम था। ओके, सो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब और किसने की? तो भारतीय राष्ट्रीय की स्थापना अठारह सौ पचासी ईस्वी में हुई, जो ए ओ ह्यूम ने की थी। और ये कहाँ हुई थी? ये हुई थी मुंबई में, यानी बम्बई में। पहले जो बम्बई कहलाता था, अभी मुंबई कहला रहा है, वह वहीं हुई थी। कहाँ हुई थी? तो बम्बई में हुई थी। ओके, बम्बई। और ये जो ये जो स्थापना हुई थी और ये हमारा क्या था, एक पहला अधिवेशन भी कहलाता है, ठीक है दोस्तों। तो अब दूसरे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष, जो पहले अध्यक्ष का नाम था वो क्या था? Vyomesh Chandra Banerjee. Vyomesh Chandra Banerjee, that means the W C Banerjee जिसे हम कहते हैं शॉर्ट फॉर्म में डब्ल्यू सी बनर्जी। सो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष जो थे वो कौन थे? डब्ल्यू सी बनर्जी थे, ठीक है, यानी व्योमेश चंद्र बनर्जी थे। और ये जो हुआ था, पहले अध्यक्ष कब बने थे? ये 1885 में, जब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी और पहला अधिवेशन जो है इन्होंने किया था, ठीक है, जो मुंबई में ही किया था, ठीक है। तो तीसरा क्वेश्चन आते हैं, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला कौन थी? वो सरोजिनी नायडू थी, सरोजिनी नायडू, ठीक है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला सरोजिनी नायडू, इन्होंने अध्यक्षता की थी।
ये हमारे भारत के प्रथम महिला राज्यपाल भी रह चुकी है, ठीक है। भारत के प्रथम महिला राज्यपाल भी रह चुकी है कौन? सरोजिनी नायडू, ठीक है। ध्यान रखिएगा दोस्त, इसमें प्रथम भारतीय महिला है, ठीक है, जो प्रथम भारतीय महिला जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्षता की थी वह थी सरोजिनी नायडू, जो भारतीय भारत की प्रथम राज्यपाल भी थी, ठीक है, प्रथम महिला राज्यपाल। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष अंग्रेज अध्यक्ष, प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष कौन थे? ठीक है, ये जॉर्ज यूले थे जो 1888 में बने थे। कब बने थे? 1888 में बने थे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष जॉर्ज यूले जो 1888 में बने थे, ठीक है। और दूसरा आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष जो बदरुद्दीन तैयब जी थे, कौन थे? प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष बदरुद्दीन तैयब जी थे, ठीक है। इसमें जो अभी हम क्वेश्चन पढ़े हैं भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे, तो इसमें जॉर्ज यूले थे। लेकिन इससे पहले जो क्वेश्चन पूछे थे वो प्रथम अध्यक्ष थे जो डब्ल्यू सी बनर्जी थे, बट ये इसमें प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष की बात हम कर रहे हैं वो जॉर्ज यूले है, प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष, ओके, जो 1888 में बने थे, ठीक है, 1888 में बने थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष जो बदरुद्दीन तैयब जी हैं, ठीक है, अभी हम लोग पढ़ चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष। पिछले क्वेश्चन में हम लोगों ने पढ़ा था प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष पढ़े थे, बट इसमें है प्रथम महिला अध्यक्ष, ओके। सो इसमें प्रथम महिला अध्यक्ष जो थी वो कौन थी? एनी बेसेंट, जो 1970 में बनी थी, 1917 में बनी थी, ठीक है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष जो एनी बेसेंट जो 1917 में बनी थी, 1917, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, ओके, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक कौन थे, जो हम लोगों ने पहले ही पढ़ा है, पहले क्वेश्चन में कब और किसने की थी उसमें ही पढ़ा था। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक जो थे वो कौन थे? ए ओ ह्यूम थे, that means the Avon Ovonian Hume थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन में कितने प्रतिभागियों ने भाग लिया था? अच्छा, एक चीज़ इसमें और भी है जो आप लोगों ने शायद याद कर लिया होगा अभी तक, या अभी ध्यान से सुना होगा, तो जो ये संस्थापक कौन थे, तो ए ओ ह्यूम थे। और कब हुआ था, तो 1885 में, और कहाँ हुआ था, तो मुंबई में। ये आप लोग याद करेंगे, याद रखेंगे, अच्छा रहेगा आप लोगों के लिए। हमें लगता है कि आप लोगों को इसी सेशन में सारा क्वेश्चन याद भी हो जाएंगे, इसलिए आप लोग को घबराने की कोई बात नहीं है, ठीक है, आपका रिवीजन भी होते जाएगा।
कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन में कितने प्रतिनिधियों ने भाग लिया था? तो बहत्तर प्रतिनिधियों ने भाग लिया था, बहत्तर यानी सेवेंटी टू ने भाग लिया था, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन कहाँ हुआ था? तो पहले ही बता चुके हैं, प्रथम अधिवेशन जो होता है एटीन एटी फाइव में हुआ था, एटीन एटी फाइव में हुआ था। वो कहाँ हुआ था? मुंबई यानी बम्बई में हुआ था। बम्बई में एक संस्कृत विद्यालय था, वहाँ पे हुआ था, ठीक है, संस्कृत महाविद्यालय वहाँ पे हुआ था मुंबई में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये भी 1885 में हुआ था, ठीक है, ये याद रखेंगे 1885 में, ओके। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कांग्रेस का विभाजन जो है, एक मिनट सॉरी, कांग्रेस का विभाजन किस वर्ष हुआ था? तो 1907 में हुआ था। कब हुआ था? 1907 में। जो 1907 को जो हम लोग सूरत के नाम से जाते हैं, सूरत विभाजन के नाम से जाते हैं, यानी सूरत विभाजन, सूरत स्प्लिट जिसे बोलते हैं, सूरत विभाजन, सूरत विभाजन के नाम से जानते हैं, ठीक है। सो कांग्रेस का विभाजन जो हुआ था उन्नीस जीरो सात में हुआ था, यानी सूरत में हुआ था। कांग्रेस के किस अधिवेशन में कांग्रेस नरम दल व गरम दल में विभाजित हो गई? दैट मीन्स था सूरत में। नेक्स्ट क्वेश्चन है ये सूरत में कांग्रेस के किस अधिवेशन में कांग्रेस नरम दल व गरम दल में विभाजित हो गई? दैट मीन्स सूरत में। और ये क्या है? 1907 है। दैट मीन्स 1907 सूरत का अधिवेशन कहलाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कांग्रेस विभाजन के समय में भारत का वायसराय कौन था? तो कांग्रेस के विभाजन के विभाजन के कांग्रेस के विभाजन के समय भारत का वायसराय कौन था? लॉर्ड मिंटो द्वितीय था, ठीक है। कौन था? लॉर्ड मिंटो द्वितीय। जो कौन थे? ये लॉर्ड मिंटो प्रथम के पुत्र थे, लॉर्ड मिंटो प्रथम के पुत्र, ठीक है, प्रथम के पुत्र थे। नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं, कांग्रेस के पहले अधिवेशन के समय ब्रिटिश भारत का वायसराय कौन था? ये जो थे लॉर्ड डफरिन थे। कौन थे? लॉर्ड डफरिन, जो 1885 की जब हम बात कर रहे थे, जो मुंबई में हुआ था, उसी टाइम में ये वायसराय थे ब्रिटिश भारत के, ठीक है। इन्हीं के, इन्हीं के समय में कांग्रेस का पहला अधिवेशन यानी कांग्रेस का जो स्थापना हुआ था इन्हीं के समय में हुआ था, जिसने किसने की थी? ए ओ ह्यूम ने की थी, ठीक है, ए ओ ह्यूम ने की थी 1885 में मुंबई में, ओके, मुंबई में हुआ था लॉर्ड डफरिन के काल में ही, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन में सबसे पहले भाषण देने वाली महिला कौन थी? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन में सबसे पहले भाषण देने वाली महिला जो थी वो कादम्बिनी गांगुली थी। कादम्बिनी गांगुली के बारे में एक चीज़ हम बता दें आपको, कादम्बिनी गांगुली कादम्बिनी गांगुली जो थी वो भारत की सबसे पहली स्नातक महिला थी। डैट मीन्स पहली ग्रेजुएट महिला थी, ग्रेजुएट महिला थी। क्या थी? पहली ग्रेजुएट महिला थी, ग्रेजुएट महिला थी, ठीक है। ये याद रखिएगा कि पहली ग्रेजुएट यानी स्नातक महिला थी जिसने सबसे पहले भारत की राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन में सबसे पहले भाषण देने वाली महिला कहलाती है, तो कादम्बिनी गांगुली। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में महात्मा गांधी ने अध्यक्षता की थी? तो ये है बेलगांव, और बेलगांव कहाँ पड़ता है? कर्नाटक, ठीक है, कर्नाटक, कर्नाटक में बेलगांव, बेलगांव जो है वो कर्नाटक में है। और ये कब हुई थी? वो 1924 में हुआ था, 1924, 1924 में हुआ था, ठीक है। प्लीज़ थोड़ा आप लोग सही से सुनिएगा क्योंकि यहाँ थोड़ा लिखने में प्रॉब्लम होता है, ठीक है। सो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में महात्मा गांधी ने अध्यक्षता की थी? तो बेलगांव में क्या था वो कर्नाटक में 1924 के टाइम में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। कांग्रेस के किस अधिवेशन में, कांग्रेस के किस अधिवेशन में, किस अधिवेशन में कांग्रेस नरम दल व गरम दल में एक हो गई थी? ठीक है, एक मिनट। कांग्रेस के किस अधिवेशन में कांग्रेस नरम दल व गरम दल में एक हो गई थी? तो लखनऊ में हुआ था, ठीक है। ये जो 1916 में हुआ था, इसी के टाइम में कांग्रेस के किस अधिवेशन में कांग्रेस नरम दल व गरम दल एक हुई थी, जिसमें लखनऊ में, that means Lucknow pact भी इसे बोला जाता है, लखनऊ पैक्ट भी बोला जाता है इसे, ठीक है, Lucknow pact for the Congress united, okay. So Congress के किस अधिवेशन में कांग्रेस नरम दल व गरम दल में एक हुई थी? तो लखनऊ में, ठीक है। फैजपुर अधिवेशन जो हुआ था वो कब हुआ था? तो फैजपुर अधिवेशन जो हुआ था वो 1936 में हुआ था, और कहाँ हुआ था? तो जलगांव डिस्ट्रिक्ट में हुआ था। और फैजपुर जो है वो विलेज का नाम है दोस्तों, किसका नाम है? विलेज का नाम है, यानी किसी गांव का नाम है जो जलगांव जिला के अंदर में गांव था। फैजपुर अधिवेशन वहीं हुआ था, ठीक है, 1936 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार में पहला कांग्रेस अधिवेशन कहाँ हुआ था? तो बिहार में पहला कांग्रेस अधिवेशन हुआ था बांकीपुर यानी पटना में हुआ था। बांकीपुर पटना में हुआ था, जो कब हुआ था? 1912 में हुआ था, 1912 यानी 1912 में हुआ था। बिहार में पहला कांग्रेस अधिवेशन बांकीपुर पटना में हुआ था, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा अभी तक शायद हम लोगों ने 18 क्वेश्चन कर लिया है, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन जो होगा वो 20 हो जाएगा, टू क्वेश्चन और। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्षता सबसे अधिक किसने की थी? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अभी तक जितने भी क्वेश्चन हम लोगों ने किए वो सब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन किए हैं। सो कृपया करके आप लोग ध्यान दे करके उसे पढ़ेंगे और एक बार और रिवीजन करेंगे तो सारा क्वेश्चन आपको याद हो जाएगा, दोबारा पढ़ने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी आप लोगों को, और एक भी क्वेश्चन आप एग्जाम में गलती भी नहीं कर पाएंगे, ठीक है। सो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्षता जो है किसने की थी सबसे अधिक, तो जवाहरलाल नेहरू ने किया था। कितनी बार किया था? तो ये चार बार किया था, यानी चौ चार लगातार चार बार किया था, ठीक है, नॉट लगातार, चार बार किया था, यानी फोर टाइम्स इन्होंने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्षता की थी, जो सबसे अधिक बार है, ठीक है। इनसे कम किया था जो दादा भाई नौरोजी ने किया था, वो तीन बार किए थे, ठीक है। और ये जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की दूसरी अध्यक्षता कहाँ हुई थी और किसने की थी, ये क्वेश्चन भी अभी हम आ गया जो बात कर रही थी दादा भाई नौरोजी की। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की दूसरी अध्यक्षता जो कहाँ हुई थी और किसने की थी, तो कोलकाता में हुई थी, ठीक है, जो वेस्ट बंगाल के कैपिटल है कोलकाता, ठीक है। तो दादा भाई नौरोजी ने किया था, दूसरी अध्यक्षता दादा भाई नौरोजी ने किया था कोलकाता में। और ये कब हुआ था? 1886 में हुआ था, क्योंकि पहली जो थी वो 1885 में हुआ था और ये दूसरी जो थी वो 1886 में हुआ था। सो ये हमारे क्वेश्चन जो भी थे बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे, कृपया इसको आप लोग दोबारा रिवीजन करने के लिए देख सकते हैं, और अगर समझ में अगर नहीं आए तो फिर आप दोबारा वीडियो भी देख सकते हैं और वीडियो देख करके आप लोग इस क्वेश्चन को याद करने की कोशिश करेंगे। ये हमारा था भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। अब हम लोग इसको यहीं पे समाप्त करते हैं। Thank you. अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग मिलेंगे किसी और टॉपिक किसी और टॉपिक पे, ठीक है। धन्यवाद।